हाँ तो भाई इस वीडियो में हम ये देखेंगे कि दो रैशनल नंबर्स को आपस में ज़रब देने से या दोनों को आपस में जमा करने से हमें क्या जवाब में रैशनल नंबर ही मिलता है या नहीं। तो रैशनल नंबर को हम दो इंटीजर्स के रेशो यानी तनासब की शक्ल में दिखाएंगे। एक रैशनल नंबर बराबर हो जाएगा ए बटा बी के और दूसरा बराबर हो जाएगा एम बटा एन के। चलें इन दोनों का ज़रब लेते हैं। तो इसको जब हम हल करेंगे तो हमें मिल जाएगा ए ज़रब एम बटा बी ज़रब एन। अब ए भी इंटीजर था और एम भी, तो इसलिए इन दोनों का जो ज़रब होगा वो भी इंटीजर के बराबर होगा। इसी तरह बी भी इंटीजर था और एन भी इंटीजर था, इसलिए ये कदर भी एक इंटीजर ही होगी। और चूंकि हमें फिर से दो इंटीजर्स का रेशो मिल रहा है, इसलिए ये भी एक रैशनल नंबर ही होगा। तो एक बात तो तय हो गई कि दो रैशनल नंबर्स को जब हम आपस में ज़रब देते हैं तो हमें जवाब में रैशनल नंबर ही मिलता है। अब आते हैं दो रैशनल नंबर्स को आपस में जमा करने पे। फिर से हमारा एक रैशनल नंबर होगा ए बटा बी और दूसरा होगा एम बटा एन, और इनको हम आपस में जमा कर रहे हैं। तो जमा करने के लिए इनके डिनोमिनेटर्स यानी फ्रैक्शन के जो निचले हिस्से हैं वो एक जैसे होने चाहिए। इनको एक जैसा करने के लिए हम इस फ्रैक्शन के न्यूमरेटर और डिनोमिनेटर दोनों को ही एन से ज़रब दे देंगे और इस फ्रैक्शन के न्यूमरेटर और डिनोमिनेटर दोनों को ही हम बी से ज़रब दे देंगे। तो अब इन दोनों के डिनोमिनेटर्स एक जैसे हो गए हैं और इसलिए हम इन दोनों को आपस में जमा कर सकते हैं। ये बराबर आ जाएगा ए एन जमा बी एम के और इसको हम तकसीम कर रहे होंगे बी एन से। अब ये भी एक इंटीजर है और ये भी, इनको जमा करेंगे तो हमें एक और इंटीजर मिल जाएगा और इसको फिर हम तकसीम भी एक इंटीजर से कर रहे हैं। तो इसका मतलब है कि हमारे पास वापस दो इंटीजर्स का रेशो आ गया है, इसलिए ये भी एक रैशनल नंबर ही होगा। यानी दो रैशनल नंबर्स को आपस में ज़रब देने से भी हमें रैशनल नंबर मिलता है और दो रैशनल नंबर्स को आपस में जमा करने से भी हमें रैशनल नंबर मिलता है।